Hello students, welcome again in my YouTube channel. तो आज हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। तो वन बाय वन तुम्हें करते चलना है क्वेश्चन है, उसके साथ साथ मैं तुम्हें एक्सप्लेनेशन भी देने वाली हूँ एंड वीडियो को तुम्हें लास्ट तक देखते चलना है। तो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से। Which one of the following parasite has, has no intermediate host. कौन सा पैरासाइट होता है जिसका इंटरमीडिएट होस्ट नहीं होता है? तो इसको तुम्हें याद रख लेना है। तो ऑप्शंस की साइड मूव करें तो फैसिकुला, टीनिया या प्लाज्मोडियम एस्कैरिस। तो एस्कैरिस जो अपना होता है, या मैं बोलूँ राउंड वर्म जो अपना होता है, उसका कोई भी इंटरमीडिएट होस्ट नहीं होता है, इंटरमीडिएट होस्ट नहीं होगा एस्कैरिस का। तो इसका करेक्ट आंसर डी वाला आने वाला है, fourth is the correct answer. Next question के बारे में हम बात करें, primary building block of RNA तुमसे पूछा है कि आरएनए जो है वो किससे मिलके बना होता है। तो अपने को पता है कि न्यूक्लियोटाइड से मिलके बना होता है। न्यूक्लियोटाइड जो होता है वो बेसिक होता है, न्यूक्लियोटाइड से मिलके बने होते हैं। न्यूक्लियोटाइड में कौन कौन होते हैं वो हमें यहाँ पे ध्यान रखना जरूरी है। नाइट्रोजनस बेस, फॉस्फेट एंड जो यहाँ पे अपनी शुगर होती है, ठीक है। एंड जो शुगर होती है वो वेरी करती है। यहाँ पे तुम्हारे पास राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज। शुगर भी अपनी दो टाइप की हो सकती है। राइबोज मतलब वो जो शुगर है वो आरएनए में पाई जाएगी तुम्हें यहाँ पे, एंड जो डीऑक्सीराइबोज होगी वो अपनी शुगर हम तुम्हें देखने को मिलेगी डीएनए में, ठीक है। इस बात का तुम्हें ध्यान रख लेना है। जो अपना न्यूक्लियोटाइड होता है उसमें जो शुगर होती है वो वेरी करती है, एंड शुगर जो होगी वो डीऑक्सीराइबोज शुगर हो तो तुम्हारी डीएनए में देखने को मिलेगी, एंड राइबोज शुगर होगी तो तुम्हारी यहाँ पे आरएनए में तुम्हें देखने को मिलेगी। तो इसी के अकॉर्डिंग तुम्हें करेक्ट आंसर चूज करते चलना है। तो क्वेश्चन में पूछा था primary building block of RNA, तो क्या होगा? नाइट्रोजनस बेस सही है, नाइट्रोजनस बेस सही है, फॉस्फेट एंड राइबोज शुगर बिल्कुल ठीक है, फॉस्फेट एंड डीऑक्सीराइबोज शुगर ये नहीं होगा बिकॉज आरएनए में पूछा है, डीएनए में तुमसे नहीं पूछा है, तो ये अपना इनकरेक्ट हो जाएगा। Phosphate, phosphorus base, nitrogen and ribose sugar ये बिल्कुल ही इनकरेक्ट हो जाएगा। फॉस्फोरस बेस नहीं आने वाला है यहाँ पे, हाइड्रोजन बिल्कुल नहीं आएगा, तो ये भी इनकरेक्ट, ये भी इनकरेक्ट। फर्स्ट वाला हो जाएगा अपना करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे, which one of the following element is a component of chlorophyll. कौन सा एलिमेंट होता है जो कंपोनेंट ऑफ क्लोरोफिल होता है? मैग्नीशियम, मैंगनीज, आयरन या फिर जिंक। तो कौन सा कंपोनेंट होगा? तो सबसे पहले इसके लिए तुम्हें पता होना चाहिए क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर। क्लोरोफिल का जो स्ट्रक्चर होता है उससे काफ़ी बार तो क्वेश्चन नहीं देखने को मिलते हैं, बट यहाँ पे तुम्हें बाइंडिंग वगैरह से रिलेटेड तुम्हें क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, फिर भी तुम्हें थोड़ा सा ध्यान रख लेना है क्लोरोफिल के स्ट्रक्चर को। तो मैं तुम्हें बता देती हूँ।
जब भी क्लोरोफिल से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो तुम्हें याद रख लेना है कि जो क्लोरोफिल का जो स्ट्रक्चर होता है उसके स्ट्रक्चर में सेंटर में तो मैग, मैग्नीशियम यहाँ पे प्रेजेंट होगा, एमजी जो होगा वह सेंटर में प्रेजेंट होगा बिल्कुल। एंड जो इसके राउंड राउंड एक नाइट्रोजन कंटेनिंग रिंग होती है, ठीक है, नाइट्रोजन कंटेनिंग रिंग तुम्हें यहाँ पे देखने को मिल जाएगी इसके बार बार, ठीक है, इसके राउंड राउंड जो होगा। तो इस क्वेश्चन में तुमसे पूछा which one of the following element is component of chlorophyll, कौन सा एलिमेंट होता है जो कि कंपोनेंट होता है क्लोरोफिल का? तो मैग्नीशियम वो एलिमेंट होता है वो जो कि कंपोनेंट होता है क्लोरोफिल का। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम बात करने वाले हैं, which one of the following plant causes the apical dominancy. तो कौन सा प्लांट हार्मोन होता है जो कॉज करता है एपिकल डोमिनेंसी? तो उसके लिए तुम्हें सबसे पहले पता होना चाहिए कि एपिकल डोमिनेंसी क्या होता है, एपिकल ग्रोथ क्या होता है, लेटरल ग्रोथ क्या होता है। तो सबसे पहले अगर तुम्हें नहीं पता है तो तुम्हें थोड़ा सा जाके इसको पढ़ लेना है। जैसे मैं तुम्हें बताती हूँ, प्लांट हार्मोन से काफ़ी बार यहाँ पे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, पीछे भी हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे इसके रिगार्डिंग। तो एपिकल ग्रोथ मतलब जो लेंथ में अपनी ग्रोथ हो रही है उससे रिगार्डिंग क्वेश्चन है। तो एपिकल डोमिनेंसी कौन सा वो हार्मोन है जो एपिकली यहाँ पे ज़्यादा ग्रोथ करवाने वाला है, तो इसके रिगार्डिंग तुमसे पूछा गया है। जी ए थ्री होगा, B A P, A B A या फिर आई आई ए ए यहाँ पे तुमसे होने या होने वाला है। तो मैं तुम्हें बता दूं जो अपना ऑक्सिन होता है ना, ऑक्सिन वो एपिकली डोमिन एपिकल डोमिनेंसी शो करता है, मतलब वो एपिकल में ग्रोथ जो होगी उसको प्रमोट करेगा, लेटरल ग्रोथ को वो इनहिबिट करता है एपिकल। मतलब जो इसका करेक्ट आंसर आने वाला है वो आई ए ए आने वाला है। D is the correct answer. Next question के बारे में बात करें, that is regarding the olfactory organ of snake. तो ऑलफैक्ट्री ऑर्गन ऑफ स्नेक कौन सा होता है? जैकोब्स ऑर्गन, जैकोनसन ऑर्गन या फिर जैकोन्स ऑर्गन या फिर लेटरल लाइन। तो इसके बारे में हम थोड़ा सा डीप में बात करने वाले हैं। तो मैं सबसे पहले तुम्हें बता दूं कि ऑलफैक्ट्री ऑर्गन जो होता है स्नेक का वो जैकोब जैकोबसन ऑर्गन होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुम क्लियर कर लो कि जो इसका जो करेक्ट आंसर आने वाला है वो फर्स्ट वाला आने वाला है। तो यहाँ पे जो भी रेप्टाइल्स होते हैं, एम्फीबियंस होते हैं, उनमें ये देखने को मिल जाता है तुम्हें। एंड ये होता क्या है, जैसे कि हमारा कोई स्नेक है, लेट सपोज एन एग्जांपल, अपना जो सांप है उसका जो नेज़ल चैम्बर होता है, ठीक है, जो स्नेक का नेज़ल चैम्बर होता है उसमें पाउचेस प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी जो नर्व्स होती हैं उनके पाउचेस प्रेजेंट होते हैं एंड उन्हीं की हेल्प से वो यहाँ पे सेंसेस कर पाता है, ठीक है, मॉइस्चर वगैरह को या फिर जो भी कोई पार्टिकल्स हैं जिन पे स्मेल वगैरह है उनको वो सेंस कर पाता है। तो उसको बोलते हैं ऑलफैक्ट्री ऑर्गन ऑफ स्नेक। कौन सा होगा? जेकोबसन ऑर्गन होगा, नेजल चैम्बर में प्रेजेंट होता है as a pouch of a sensory nerves. To the next question, pacemaker and pace setter से रिलेटेड है एंड जिसके साथ साथ तुम्हें कुछ मैं यहाँ पे और बताने वाली हूँ, एक्स्ट्रा नॉलेज भी देने वाली हूँ। तो pacemaker and pace setter of heart तुमसे पूछा गया है, तो काफ़ी कोचिंग इंस्टीट्यूट में इसके बारे में तुम्हें पढ़ाया जाता है कि pacemaker and pace setter of heart क्या होगा। तो ऐसे नोड जो होती है अपनी उसको पेस मेकर यहाँ पे बोलते हैं एंड एवी नोड का पेस सेटर हम यहाँ पे बोलते हैं। एंड उसके साथ साथ तुम्हें याद रखना है इनकी लोकेशन को कि एस ए नोड जो होगी वो कहाँ पे सिचुएटेड होगी एंड एवी नोड कहाँ पे सिचुएटेड होगी। एंड इसके साथ साथ तुम्हें याद रख लेना कि इम्पल्स जनरेशन पर मिनट इनका कितना होता है। Let suppose मैं तुम्हें बताऊं कि एस ए नोड का almost 72 beats पर मिनट होता है। ऐसे ही एवी नोड का bundle of His and Purkinje fibre का तुम्हें याद रख लेना है। तो ये तुम्हें इस क्वेश्चन के साथ साथ कर लेना है because ये जो है काफ़ी बार इससे क्वेश्चन तुम्हें देखने को मिल जाएंगे। तो तुम्हें पता चल गया होगा कि पेस मेकर ऐसे नोड होगा एंड पेस सेटर यहाँ पे एवी नोड होगा। नॉर्मल मैकेनिज्म का तो तुम्हें पता ही होगा। एंड जो ऐसे नोड होगा अपना नॉर्मली वो इम्पल्स जनरेट करता है एंड अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है ऐसे नोड के साथ तो एवी नोड जो अपना होता है वो इम्पल्स जनरेट कर, करता है, ठीक है, इम्पल्स जनरेट करेगा। एंड जो एवी नोड का इम्पल्स जनरेशन की जो रेट होती है वो ऐसे नोड के कंपैरिजन में कम होती है। तो ये थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज थी। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा, जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वो करेक्ट होने वाला है। Which one of the following is obtained from the chrysanthemum flower? कौन सा होता है जो क्राइसेंथेनम फ्लावर से इंसेक्टिसाइड कौन सा होता है जो क्राइसेंथेनम फ्लावर से हमें यहाँ पे ऑब्टेन होता है? तो पायरेंथ्रम जो होता है वो हमें ऑब्टेन होता है इस फ्लावर से, ठीक है, ये तुम्हें थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो बी वाला आने वाला है, second is the correct answer. Next question की साइड हम मूव करने वाले हैं, सेलेक्ट the correct option, ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट हमें सेलेक्ट कर लेनी है। Acetyl sorry acetylcholine and non-acetylcholine are hormones. Vitamin D acts like a hormone and insulin is a lipase. Epinephrine is released from the sympathetic prostaglandin nerve ending. तो करेक्ट तुम्हें यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट ऑप्शन के बारे में अगर हम बात करें, acetylcholine and non sorry acetylcholine and non adrenaline जो होंगे वो हार्मोन यहाँ पे नहीं होने वाले। एसिटाइल कोलिन अपना न्यूरोट्रांसमीटर है, तो जो ऑप्शन होगा इनकरेक्ट हो जाए। Vitamin D acts like a hormone, तो इसके बारे में तुम्हें ने पढ़ा भी होगा, मैं भी तुम्हें बता दूं कि जो विटामिन डी होता है वो एक्ट्स लाइक अ हार्मोन। जब भी हम यहाँ पे सनरेज के कांटेक्ट में आते हैं तो जो अपनी बॉडी में क्या प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो जाता है, vitamin D, and it's acts like a hormone. तो जो करेक्ट आंसर जो आ जाएगा वो सेकंड आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम बात करें, that is thirty nine, which one of the following structure is contain xiphoid process? कौन सा स्ट्रक्चर होता है जो जीफॉइड प्रोसेस को कंटेन करता है, ठीक है, skull, pectoral girdle, sternum, pelvic girdle. तो इसके बारे में तुम्हें थोड़ा सा नॉलेज देने वाली हूँ। तो सबसे पहले तुम्हें पता होना चाहिए स्टर्नम के बारे में, ठीक ना। स्टर्नम क्या होती है? Sternum is a flat bone and इसके साथ साथ तुम्हें पता होना चाहिए कि स्टर्नम के अपर पार्ट को हम क्या बोलेंगे, लोअर पार्ट को हम क्या बोलेंगे। तो स्टर्नम का जो अपर पार्ट होता है उसको बोलेंगे हम मैनुब्रियम। एंड जो स्टर्नम का जो लोअर पार्ट होता है उसके साथ एसोसिएटेड होता है जीफॉइड प्रोसेस। जीफॉइड प्रोसेस क्या होता है? ये स्टर्नम के साथ एसोसिएटेड होता है। जब भी यहाँ पे किसी पेशेंट को हार्ट अटैक आ जाता है तो उस कंडीशन में जीफॉइड प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करता है। उसको यहाँ पे हम इम्पल्स देते हैं, ठीक है, मतलब उसको हम यहाँ पे एक कंप्लीट प्रोसेस होता है, वो मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करने वाली हूँ। तो उसी से रिलेटेड होता है जीफॉइड प्रोसेस, मतलब रिलेटेड होता है स्टर्नम के साथ। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सी वाला होने वाला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड हम मूव करें। Which one of the following does not following disease is not a cancer? कौन सी डिजीज है जो कि कैंसर नहीं है? तो लिम्फोमा, ग्लूकोमा या फिर सार्कोमा या फिर कार्सिनोमा। तो इसके रिगार्डिंग तुम्हें थोड़ा सा पता होना चाहिए। जो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो बी वाला आने वाला है, ग्लूकोमा। ग्लूकोमा क्या होता है इसके बारे में तुम्हें पता होना चाहिए। मैं तुम्हें बता देती हूँ ग्लूकोमा होता क्या है। तो जो अपना ग्लूकोमा होता है वो is a group of eye conditions, ठीक है। जब हमारे आई में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है that damage the optic nerve, ठीक है, जो जिसकी वजह से अपनी ऑप्टिक नर्व जो होगी डैमेज हो जाएगी ना, हमें ब्लाइंडनेस यहाँ पे देखने को मिलती है, पेशेंट को ब्लाइंडनेस यहाँ पे हो जाती है। तो ये होता है ग्लूकोमा। तो ये कैंसर की कंडीशन नहीं है, आई की कंडीशन है, आई प्रॉब्लम है। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो ग्लूकोमा होने वाला है। ये थे आज के क्वेश्चंस। वीडियो अच्छी लगी तो तुम्हें वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।